नमस्कार एटोजेट डिशश उशाक और जानी में आप सबका स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करे जारे कठल की कोफता करी यह इतनी मज़ेदार लगती है बनाने में और इसे आप रोटी या फिर चावल के साथ खाएंगे आपको मज़ा आ जाएगा यह सबजी न इतनी बहतरीन है अगर आपने किसी को यह खिला ली तो आपके वो सब दिवाने हो जाएंगे तो कठल कोफता करी बनाने के लिए सबसे पहले 500 ग्राम कठल लेना अब यह न काफी चिप चिपा होता है तो आप इसे ऐसे नहीं काट सकते हैं अपने हाथों पर औ उसके बाद ही इसे काटना तो असानी से कट जाएगा दीखे चिलका निकाल कर इसे मोटे मोटे टुकडों में काट लेना उसके बाद गैस कौन करके कुकर रख देना इसमें दो ग्लास पानी डालकर यह कठल के टुकडे चुटकी भर नमक और हल्दी पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना मिक्स करने के बाद कुकर का धकन देते हुए इसे हम सिफ दो विसलेनी की दो सीटी आने तक पकाएंगे जैसे पक जाए प्रेशल को निकलने देना और बस इसे भार निकाल कर ठंडा कर लेना आपको लगे किसे आप छूँ पारे तो इसे एक धन्या पावडर, धन्या के पते, एक नीमबू का रस और एक कब बेसन मैंने आधा आधा कब करके बेसन डाला है पर टोटल एक कब बेसन है स्वाद के अनुसार नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है और देख सकते हैं पानी डालने के जरूरत नहीं है बस इस तरह से मि अब देखें कोफता जादा बड़ी भी नहीं बनाना जादे छोटे भी नहीं मीडियम साइस के बनाना उसके बाद इसे एकदम अच्छे गरम तेल में डालकर उपर से सुनेरे हो जाए एकदम क्रिस्पी हो जाए तब तक इसे फ्राइ कर लेना है यहाँ पर आप देख सकते अच्छे से फ्राइ कर लिए से एक प्लेट में निकाल लेंगे अब चलिए करी बना आते हैं तो उसके लिए मैंने मिक्सर जार में डाल दिये चार टमाटर एकदम लाल लाल टमाटर काट कर डालना अच्छे से वाश करके और चार से पांच लसुन की कर लिया इस दोनों को ढ़क कर पीस लेना उसके पाद वही कड़ाई में सिर्फ दो चमस तेल रखना इसके अंदर आपको डाल दिना है एक चौथाई चमस जीरा दो बारी कटे वे प्यास और दो बारी कटी हरी मिर्ची अच्छे से बूनना है प्यास को एकदम जलाना नहीं है लालो नितक नहीं बस इसका कच्चापन दूर हो जाए लगभख इसे एक से दो मिनिट तक ही भूनना है यहाँ पर आप देख सकते हैं प्यास इस तरह से भून चुका है अब इसके अंदर में डाल ड़ी नमक स्वात के अनुसार ध्यान रखना कोफता में भी नमक और मसाले डाले हैं आदी च बरसन और टमाटर को पीश के रखाता दर वो डाल कर गैस की आज को बढ़ा लेना और इसे लगातार चलाते हुए भूनना लगबग एक से दो मिनिट तक देख सकते हैं एक से दो मिनिट तक इसे भून लिया है अब यहाँ पर मैं इसके अंदर डाल रही हूं दो चमब जित आप घर की ताजी मलाई भी डाल सकते हैं जो दोद के ओपर जम जाती है एक चमब जितनी अमुल फ्रेश क्रीम डाला या घर की ताजी मलाई अच्छे से मिक्स करते हुए इसे और पकाना यहां पर आप देख सकते हैं इसमें अवाल आना शुरू हो गया तो अब इसके अंदर आपको डालते हैं और बस इसे अच्छे से मिक्स करना है मिक्स करने के बद इसके अंदर आप डालने हैं आपको आदी जम जितनी कसूरी में थी अच्छे से मसल कर डालना इसे न काफी अच्छा स्वाद आता है और थोड़े से दिन्या के पते डाल कर इसे अच्छे से मिला लेना और पांसे च्छे मिनिट तो किसे पकाना इसे धकर लिए नहीं पकाना और यहां पर लगवक पांसे- छे मिनिट हो गए vapor क्रीफ कठल की कॉफ़ अकरी बन कर तयार है अब देखें कितनी बहतरी लग रही है, सच बता रही हो ना मलाई कोफ़ता तो आप खाते ही रहते हैं कभी ये खा के देखे, इतनी क्रीमी इतनी मज़ितार, मतलब अभी मैं आपको बता रही है, तब भी मुझे पानी आ रहा है अब आप जाएसे गर्मा करम और मज़े कमेंट्स पे बताना कि आपको रसिपी कैसी लगी है अच्छी लगे तो इसे लाइक कीज़े शेर कीज़े अपने फ्रेंज और फैमली के साथ और हाँ, यहां तक आए तो चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले थांक्यो फो वाच्चेंग